Hello friends, welcome back to Himachal blogs. First of all आप सभी को thank you मेरे 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट करने के लिए। तो फ्रेंड्स आज हम करेंगे HP GK part 6। तो आज टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है हिमाचल के 85 क्वेश्चन है आज के। थोड़ी सी लंबी चलेगी आज की वीडियो, तो एंड तक देखिएगा। और आज की टैगलाइन है संघर्ष प्लस मेहनत इक्वल टू JOIT 2021। और ये जो मैंने क्वेश्चन लिए हुए हैं HPSSSB के पुराने पेपर्स में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वहाँ से मैंने कैरी आउट किए हुए हैं। और ये सारे क्वेश्चन ना कि JOIT के एग्ज़ाम के लिए, सभी एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में प्रसिद्ध रामेश राधेश्याम मंदिर कहाँ स्थित है? Option A Shimla, option B Bilaspur या ऑप्शन सी सोलन या ऑप्शन डी ऊना। तो गाइज राधेश्याम बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर का पूर्व नाम क्या था? Option A Jivata, option B mark Markul, option C Ujjain या ऑप्शन डी जगत सुख। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मार्कुल। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? Option A Kangra, option B Lahaul Spiti, option C Shimla या ऑप्शन डी सोलन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी लाहौल स्पीति। फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में स्पीतियान को अन्य किस नाम से जाना जाता है? Option A Silani, option B Charu या ऑप्शन सी पांगी या ऑप्शन डी भोट। तो गाइस इसका राइट आंसर है जो स्पीतियान है उसको किस नाम से जाना जाता है? आपके भोट नाम से जाना जाता है। गाइस मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कहाँ हॉकी स्टेडियम निर्माण हुआ है? Option A Dharamshala, option B Sundernagar, option C Shilaru या option D Mashobra. Hockey stadium पूछा है गाइस, ये कहाँ निर्माण निर्माण हुआ है इसका? ऑप्शन सी शिलारू में। आपके लिए क्वेश्चन है, शिलारू कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कुल प्रशासनिक मंडल हैं? ऑप्शन ए two, option B three, option C four या ऑप्शन डी फाइव। सोचिए और आपने कमेंट बॉक्स पे जो भी इसका आंसर होगा उन सारे मंडल्स के नाम लिखने हैं। आपके लिए क्वेश्चन है, आ भी सकता है पेपर में। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। HIMACHAL PRADESH के कुल प्रशासनिक मंडल कितने हैं? तीन। एक का नाम मैं बता देता हूँ मंडी, बाकी दो का नाम आपने बताना है। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 25 जनवरी, ऑप्शन बी 15 अप्रैल, ऑप्शन सी 1 सितंबर या ऑप्शन डी 11 दिसंबर। तो गाइस काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट डे है ये एक तरह का हिमाचलियों के लिए। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 15 अप्रैल। और फ्रेंड्स आपके लिए ये एक और क्वेश्चन है, 25 जनवरी किस लिए मनाया जाता है हिमाचल में? तो ये आपने हमें कमेंट बॉक्स पे बताना है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, HIMACHAL PRADESH का राज्य वृक्ष कौन सा है? ऑप्शन ए सेब, ऑप्शन बी आम, ऑप्शन सी देवदार या ऑप्शन डी पलाश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी देवदार। फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, HIMACHAL PRADESH क्या की साक्षरता दर जनगणना 2011 के अनुसार क्या थी? Option A 80.80%, option B 82.80%, option C 85.80% या ऑप्शन डी 87.80%। अभी जो सेंसस चला हुआ है हम उसको कौन सा सेंसस फॉलो कर रहे हैं? 2011। और सेंसस से भी काफ़ी बार एच पी सबॉर्डिनेट के एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 82.80। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who found Jaswan state? Option A Shrichand, option B Prabhachand, option C Lakshman Chandra या ऑप्शन डी पदम चंद। जसवान राज्य की किसने स्थापित किया था? श्रीचंद, प्रभचंद, लक्ष्मण चंद्र या पदम चंद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी परब चंद ने फाउंड किया था या स्थापित किया था। फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which festival of Kinnaur is famous for flower? Kinnaur का कौन सा त्यौहार फूलों के लिए प्रसिद्ध है? Option A Vishu, option B Chitral, option C Ukhyan, option D Dakreni.
तो गाइस जो किन्नौर का फेमस फेस्टिवल है फ्लावर्स के लिए, उसको क्या कहा जाता है? Option C Ukhlian. Right answer है ऑप्शन सी। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके लिए, to which direction of Punjab Himachal Pradesh is located? Punjab से किस दिशा में हिमाचल प्रदेश स्थित है? ऑप्शन ए उत्तर, ऑप्शन बी पूरब, ऑप्शन सी उत्तर पूरब या ऑप्शन डी दक्षिण पश्चिम। तो गाइज इसका राइट आंसर है option B east direction, option B पूरब डायरेक्शन। मेरा अगला क्वेश्चन है guys, the headquarter of Himachal Pradesh state cooperative bank is located at. Himachal Pradesh राज्य कोऑपरेटिव बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हेडक्वार्टर पूछा हुआ है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक का हिमाचल के। तो गाइस इसका राइट आंसर, सॉरी ऑप्शन पहले पढ़ लेते हैं। ऑप्शन ए है सोलन, ऑप्शन बी है कांगड़ा, ऑप्शन सी है मंडी और ऑप्शन डी है शिमला। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शिमला। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। गाइस हमारा अगला क्वेश्चन है, which of the following festival of Himachal Pradesh is famous for famous as Dholru in Chamba. कोई फेस्टिवल है आपका हिमाचल प्रदेश में जिसका नाम है धोलरू। धोलरू वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। तो ये पूछा हुआ है किस लिए फेमस है। तो गाइज इसका ऑप्शन है Chitral, option B Navratri, option C Chaiti या ऑप्शन डी रल्ली। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चेती के लिए। मेरा अगला क्वेश्चन है, Himachal Pradesh was under the administration of chief commissioner up till. कब तक हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त के प्रशासन के तहत था? ऑप्शन ए 1948, ऑप्शन बी 1951 या ऑप्शन सी 1956 या ऑप्शन डी 1963। हिमाचल प्रदेश एडमिनिस इस क्वेश्चन में पूछा गया है हिमाचल प्रदेश कब अंडर था, किसके अंडर था ये? Administrator administration of chief commissioner के अंडर कौन से सन में था, ये पूछा हुआ है ऑप्शन। तो गाइज इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी 1951 में Himachal Pradesh administration of chief commissioner के अंडर था। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following projects is undertaken by NTPC. First of all आपके लिए एक और क्वेश्चन है, एनटीपीसी का फुल फॉर्म क्या होता है ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है एनटीपीसी द्वारा कौन सी परियोजना हस्तागत की गई हैं? Option A Baira Sulu, option B Chamera, option C Koldam या ऑप्शन डी पर्वती। तो गाइस इसका राइट आंसर है Koldam. Option C was a right answer. मेरा अगला क्वेश्चन है the hot spring of Tattapani is situated in which district of Himachal Pradesh? Option Himachal Pradesh के किस जिले में तत्तापानी गर्म पानी का चश्मा स्थित है? Option A Mandi, option B Kullu, option C Shimla या ऑप्शन डी चंबा। सोचिए, तब तक मैं पानी भी लेता हूँ। तो गाइस इसका राइट आंसर है option A Mandi. Just a minute. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। गाइस मेरा अगला क्वेश्चन है the climate of Lahaul Spiti and Kinnaur is of savanna type, hot and humid या ऑप्शन सी सेमी आर्टिक या option D monsoon type. Lahaul Spiti और किन्नौर की जलवायु किस प्रकार की है? जियोलॉजी वालों के लिए क्वेश्चन ये और सबऑर्डिनेट के एग्जाम में पूछा गया है ये। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सेमी आर्टिक, अर्ध आर्टिक प्रकार की, ऑप्शन सी। मेरा अगला क्वेश्चन है who was the powerful king of Kiratas in the lower Shivalik fought against the Aryan king Divodas. निम्नलिखित में से शिवालिक में किरातों का वह शक्तिशाली राजा कौन था जिसने आर्य राजा देवोदास के विरुद्ध युद्ध लड़ा था? Option A A Jalandhara, option B Arjunaya, option C Kartikeya Kartikeya, option D Sambara. तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शाम्बरा। मेरा अगला क्वेश्चन है the building which house Himachal Pradesh Vidhan Sabha was build in. वह भवन जो हिमाचल प्रदेश की विधानसभा गृह है कब और किस वर्ष बना था? ऑप्शन ए 1925, ऑप्शन बी 1928 या ऑप्शन सी 1930 या ऑप्शन डी 1935। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 1935 में हिमाचल प्रदेश विधानसभा बनी थी।
उसकी बिल्डिंग बनी थी। 1935 में हिमाचल प्रदेश विधानसभा की बिल्डिंग बनी थी। मेरा अगला क्वेश्चन है, Shilli wildlife sanctuary is located in which district of Himachal Pradesh? Shilli वन्य प्राणी अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Mandi, option C Shimla या ऑप्शन डी सोलन। तो गाइस इसका राइट आंसर है option D Shilli wildlife sanctuary कहाँ स्थित है आपकी? सोलन डिस्ट्रिक्ट में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। According to Mahabharata who found Katoch monarchy during 1400 BC? Mahabharat के अनुसार किसने 1400 बीसी के दौरान कटोच राजतंत्र की नींव रखी थी? Option A Sambhar, option B Susharma Chandra, option C Devadas या ऑप्शन डी भीम। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सुशर्मा सुशर्मा चंद्र ने कटोच मोनार्की की नींव रखी थी। मेरा अगला क्वेश्चन है, which of the following place was the capital of Jagatsukh during the ancient period? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राचीन काल में जगत सुख की राजधानी था? तो गाइस इसका राइट आंसर है, सॉरी ऑप्शन ए है कुलाटू कुला, Kulata, option B Tirghat, option C Suket या ऑप्शन डी मंडी। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कुलुटा। मेरा अगला क्वेश्चन है, Himachal Pradesh become a union territory in the year. ये कल भी पूछा था, हिमाचल प्रदेश किस वर्ष संघ शासित प्रदेश बना था? तो ऑप्शन है 1948, ऑप्शन बी 1951 या ऑप्शन सी 1952 या ऑप्शन डी 1956। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 1956 में। मेरा अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक सूखा स्थान कौन सा है? The driest place in Himachal Pradesh. Option A Kalpa, option B Keylong या ऑप्शन सी स्पीति या ऑप्शन डी पांगी। तो गाइस इसका राइट आंसर है option C it's Spiti, the driest place of Himachal Pradesh. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मेरा अगला क्वेश्चन है, the state located in the west of Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh के पश्चिम में स्थित राज्य कौन सा है? Option A Tibet, option B Haryana, option C Punjab या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो गाइस वेस्ट में कौन सा है आपका? हिमाचल प्रदेश। इस बार पूछा हुआ है कि हिमाचल प्रदेश के वेस्ट साइड में कौन सा राज्य है? तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इट्स पंजाब।
मेरा अगला क्वेश्चन है the largest man made lake of Himachal Pradesh. Man made lake पूछी है HIMACHAL PRADESH की जो सबसे लार्जेस्ट है। HIMACHAL PRADESH में मानव निर्मित सबसे बड़ी झील कौन सी है? रेणुका, खजियार या चंद्रतला या गोविंद सागर? तो गाइज इसका राइट आंसर है option D, it's Govind Sagar. Man made lake है, लार्जेस्ट मैन मेड लेक कौन सी है हमारी? गोविंद सागर। मेरा अगला क्वेश्चन है the river Chenab during the Vedic period was known as. वैदिक काल में चिनाब नदी को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन ए मुक्तेश्वरी के नाम से, ऑप्शन बी गिरी गंगा या ऑप्शन सी अर्चकिया या option D none of this. तो गाइड इसका राइट आंसर है नन ऑफ this. तो इसका वैसे जो आपकी चिनाब नदी है वो वैदिक पीरियड में अस्सी कन्नी के नाम से जानी जाती थी, अस्सी कन्नी के नाम से जानी जाती थी। और आपने कमेंट बॉक्स में बताना है मुक्तेश्वरी, गिरिगंगा, अर्चकिया किस नाम से, जो उनका प्रेजेंट नेम है वो क्या है, आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है आपको। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आपका है 73। चोलांग चोटी कहाँ स्थित है? The Cholang peak is located in the Zanskar range, option B Pangi range या ऑप्शन सी धौलाधार रेंज या option D none of these. तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, जो आपकी चोलांग पीक है वो कहाँ पे स्थित है? धौलाधार रेंज में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 74, the Panchpula picnic spot picnic resorts is located near. Panchpula picnic resort कहाँ स्थित है? Option A Dharamshala, option B Dalhousie, option C Nalagarh या ऑप्शन डी सुंदर नगर। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी डलहौजी में स्थित है ये पंचपुला पिकनिक रिसोर्ट। मेरा अगला क्वेश्चन है the regional centre of Indian Bureau of Standard is located at. भारतीय मानक ब्यूरो का राज्य केंद्र कहाँ स्थित है? Option A Mahatpur, option B Nalagarh या ऑप्शन सी परवाणु या ऑप्शन डी शिमला। तो गाइस इसका जो इंडियन ब्यूरो ऑफ स्टैंडर्ड है वो कहाँ पे है? हिमाचल में स्थित, ऑप्शन सी इट्स परवाणु। मेरा अगला क्वेश्चन है who laid the foundation of Rang Mahal of Chamba. Chamba में रंग महल का शिलान्यास किसने किया था? Option A Umesh Singh, option B Zorawar Singh, option C Sahil Barman या ऑप्शन डी लक्ष्मण बर्मन।
तो गाइस इसका जो रंग महल की स्थापना किसने की थी या शिला निर्देश नींव किसने रखी थी, जो कि चंबा में है। रंग महल कहाँ पे है आपका? चंबा में। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उमेद सिंह। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 77, the battle of Bang the Bhagani का युद्ध गुरु गोविंद सिंह और निमन राजा के मध्य हुआ था। The battle of Bhagani Bhagani took place between the Guru Gobind Singh and the Raja of option A Bilaspur, option B Bushahr, option C Kangra या ऑप्शन डी जासवान। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बिलासपुर के राजा के साथ गुरु गोविंद सिंह का जो भाग भगानी का युद्ध था वो हुआ था। तो आपने कमेंट बॉक्स में उस टाइम के बिलासपुर राजा का नाम मेंशन करना है। आपको क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In which year Rampur Bushahr Riyasat come under the possession of British? किस वर्ष रामपुर बुशहर रियासत ब्रिटिश के अधिनियम अधिपत्य के अधीन आई थी? उन ऑप्शन ए 1815, ऑप्शन बी अठारह सौ अठवंजा या ऑप्शन सी 1905 या ऑप्शन डी 1935। तो गाइस इसका राइट आंसर है आपका 1815 के ईयर में Rampur Bushahr under the British. मेरा अगला क्वेश्चन है, who among the following did not visit Shimla in 1921? Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Lala Lajpat Rai, option C Madan Mohan Malviya या ऑप्शन डी महात्मा गांधी। 1921 में निम्न में से कौन में से किसने शिमला का प्रवास नहीं किया था? तो आपने राइट आंसर बताना है। ऑप्शन ए है इसका राइट आंसर, बाल गंगाधर तिलक, जो कि 1921 में शिमला में नहीं आए थे, नहीं आए थे। और ये बाकी के तीनों लाला लाजपत राय, मदन मोहन मालवीय और महात्मा गांधी, इसका मतलब है कि 1921 में हिमाचल में इन्होंने विजिट किया था तीनों ने, लाला लाजपत राय, मदन मोहन मालवीय ने, ने और महात्मा गांधी ने भी। ठीक है, बस बाल गंगाधर तिलक रह गए थे बेचारे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In which year Peterhof was destroy in the major fire? किस वर्ष में पीटर ऑफ एक भीषण अग्नि में विनष्ट हुआ था? Option A 1978, option B 1981 या ऑप्शन सी 1983 या ऑप्शन डी 1984।
तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1981 में पीटर हॉफ डिस्ट्रॉय हुआ था। तो गाइस मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who become the chief minister of independent government setup in Theog in 1947? उन्नीस सौ सैंतालीस में थियोग में गठित संबद्धता सरकार में से कौन सा मुख्यमंत्री बना था? Option A Devidas, option B Kharak Singh या option D doctor Y S Parmar या ऑप्शन डी सूरत प्रकाश। तो गाइस इसका राइट आंसर है आपका सूरत प्रकाश। मेरा अगला क्वेश्चन है, Gaddis are consider as a descendants of. गद्दी निम्न में से वंशक माने जाते हैं। गद्दी किसके, इस क्वेश्चन में सिंपल पूछा गया है, गद्दी किसके वंशक माने जाते हैं? ठाकरों के, ब्राह्मणों के, खत्रियों के या इनमें से कोई नहीं। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी खत्रियों के। मेरा अगला क्वेश्चन है, कुलीन दास मुलूत निम्न में से संबंध रखने वाले लोग थे। Kulin Das were originally the people belonging to option A Kullu valley, option B Kangra valley या option C Shimla and Sirmaur hills या option D none of this. Kulin Das जो थे वो किससे रिलेटेड थे आपके? ऑप्शन सी शिमला और सिरमौर हिल्स से रिलेटेड थे। मेरा अगला क्वेश्चन है, Shobha Singh art gallery is located at. Shobha Singh कला विधि कहाँ स्थित है? Option A Nagar, option B Nurpur या ऑप्शन सी मनाली या ऑप्शन डी अंद्रेटा। काफ़ी बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो इसका राइट आंसर है अंद्रेटा में। मेरा अगला क्वेश्चन है guys, the state museum of Himachal Pradesh is located in the building famous as option A book of house, option B Lyris, option C mansion, option D none of this. तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। वैसे ये जो है आपका जो HIMACHAL PRADESH का जो म्यूजियम है, स्टेट म्यूजियम है, इसका वैसे राइट आंसर है जो बिल्डिंग है वो कहाँ पे सिचुएटेड है आपकी इनवायरा बिल्डिंग में। इसकी स्पेलिंग है I N V E R A R A. ये है आपका चौड़ा मैदान से ऊपर एक कॉलोनियल बिल्डिंग है और जिसका नाम है इनवारा। वहाँ पे आपका जो state museum of Himachal Pradesh है स्थित, तो इसलिए इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो बढ़ते हैं गाइस अगले क्वेश्चन की तरफ। The first hydroelectric project in Western Himalaya was located at option A Mandi, option B Jogindernagar या ऑप्शन सी पंडोह या ऑप्शन डी बैनरे। हिमाचल पश्चिम हिमालय में पहला हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ स्थित था, इस क्वेश्चन में ये पूछा गया हुआ है। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जोगिंदर नगर में। मेरा अगला क्वेश्चन है which is the largest apple growing district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का सर्वाधिक सेब उत्पादन किस जिले में होता है? Option A Kinnaur, option B Kullu, option C Shimla या ऑप्शन डी मंडी। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी शिमला में होता है। मेरा अगला क्वेश्चन है the state council of education and research and training S C E R T is located at. शिक्षक शिक्षण अनुसंधान और प्रशासनिक की राज्य परिषद कहाँ स्थित है? Option A Shimla, option B Mandi, option D C Dharamshala या ऑप्शन डी सोलन। तो गाइज इसका राइट आंसर है जो आपका state council of education and research and training है वो कहाँ स्थित है? आपका सोलन डिस्ट्रिक्ट में। मेरा अगला क्वेश्चन है the first Himachal honoured with Padma Shri. Padma Shri से सम्मानित पहला हिमाचली वासी कौन था? Option A Kailash Mahajan, option C B Charanjit Singh या option D doctor Y S Parmar या option D doctor D S Rana. तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कैलाश महाजन। तो आपके लिए क्वेश्चन है, ये जो कैलाश महाजन जी हैं हमारे, जिनको पद्मश्री अवार्ड मिला था, ये किस फील्ड से रिलेटेड है? आपने कमेंट बॉक्स पे ये बताना है हमें। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका the first women speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha was. Himachal Pradesh विधानसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी? इस क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है। तो इसका ऑप्शन है Vidya Stok, option B Leela Seth या ऑप्शन सी शीला कौल या ऑप्शन डी राजकुमारी अमृति कौर। थोड़ा फाइव सेकेंड है आपके लिए।
तो गाइस इसका राइट आंसर है option A, it's Vidya Strock was the first women speaker of Vidhan Sabha. मेरा गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shipki La pass in Himachal Pradesh is located in which district of. जो आपका शिपकी द दर्रा है वो HIMACHAL PRADESH के किस जिले में स्थित है? Option A Kinnaur, option B Lahaul Spiti, option C Kullu या ऑप्शन डी चंबा। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, जो आपका शिपली, शिप, शिपकी ला पास जो है, इनको स्पेल आउट करना काफ़ी डिफिकल्ट है, अजीब सा नाम है इसका। वो कहाँ पे स्थित है? आपका किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। मेरा अगला क्वेश्चन है, the lady of Keylong is option A hot spring, option B glacier या ऑप्शन सी लेक या ऑप्शन डी रिवर। ये मैंने कल भी पूछा था क्वेश्चन, तो गाइस इसका फिर से रिपीट हो गया है। इसका राइट आंसर है glacier. The lady of Keylong किसे कहा जाता है? ग्लेशियर को कहा जाता है। गाइस मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pong dam is constructed on which river of Himachal Pradesh. जो आपका पोंग बांध है HIMACHAL PRADESH की किस नदी के ऊपर बना है? तो ऑप्शन है Sutlej, option B Chenab, option C Ravi या ऑप्शन डी ब्यास। और पोंग डैम कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, आपने ये कमेंट बॉक्स में बताना है। तो राइट आंसर है इसका ब्यास नदी के ऊपर पोंग डैम बना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Jubbal Narayan is the place famous for imprisoning criminal is located in. कारावासी अपराधियों के लिए प्रसिद्ध स्थान जुब्बल नारायण कहाँ स्थित है? Option A Kumarsain, option B Rohru, option C Ghanoti या ऑप्शन डी चौपाल। तो गाइज इसका राइट आंसर है जो जुब्बल नारायण है जहाँ पे अपराधियों को जेल में डाला जाता था वो है आपका रोहड़ू में स्थित। आपने रोहड़ू के एक या दो फेमस टेम्पल्स के नाम कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which year Shimla municipal party was created. Shimla की नगर पालिका का निर्माण किस वर्ष में हुआ था? 1850, ऑप्शन बी 1862 या ऑप्शन सी 1868 या ऑप्शन डी 1888। तो गाइज इसका राइट आंसर है 1850 में हुआ था। मेरा अगला क्वेश्चन है, the Prashar lake is located in which district of Himachal Pradesh. Prashar झील HIMACHAL PRADESH के किस जिले में स्थित है? Option A Kullu, option B Mandi, option C Chamba या ऑप्शन डी शिमला। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मंडी। मेरा अगला क्वेश्चन है, Kunzum pass is famous for. Kunzum दर्रा प्रसिद्ध है। Option A Spiti valley, option B Kullu valley, option C Kangra valley, option D Pangi valley.
तो गाइस इसका राइट आंसर है इट्स स्पीति वैली। मेरा अगला क्वेश्चन है Hattu peak is located in which district? Hattu चोटी HIMACHAL PRADESH के किस जिले में स्थित है? Option A Kinnaur, option B Sirmaur, option C Kullu या option D none of these. तो गाइज इसका राइट आंसर है option D none of these. तो आपने कमेंट बॉक्स में बताना है हट्टू वैली कहाँ स्थित है और इसका आंसर मैं आपको कल बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में पार्ट सेवन में, ठीक है। एक्चुअली में मैंने भी सर्च नहीं की है अभी तक, ये पता नहीं कैसे करके छूट गया है इसका। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। छतरी यात्रा इज स्टार्टेड फ्रॉम, जो छतरी यात्रा कहाँ से प्रारंभ होती है? Option A Kullu, option B Chamba, option C Mandi और या ऑप्शन डी मणिमहेश। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है छतरी यात्रा, फर्स्ट टाइम सुना है मैंने भी ये। तो गाइज इसका राइट आंसर है इट्स चंबा। मेरा अगला क्वेश्चन है which of the following state is located in the south east of Himachal Pradesh? निम्न में से कौन सा राज्य HIMACHAL PRADESH के दक्षिण पूर्व में स्थित है? Option A Uttarakhand, option B Haryana, option C Punjab या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। तो गाइस इसका राइट आंसर है it's option A Uttarakhand. Kheer Ganga hot water spring is located at in Kheer Ganga गर्म पानी का स्रोत कहाँ स्थित है? Option A Kangra, option B Hamirpur या ऑप्शन सी बिलासपुर या ऑप्शन डी कुल्लू। <coughs> वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। पर आप जितने क्वेश्चन करोगे HP GK के उतने ही आपके लिए सही होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who was the last Mughal governor of Kangra fort in 1740? सतारह सौ चालीस में कांगड़ा किले का अंतिम मुगल गवर्नर कौन था? तो गाइस इस ऑप्शन है Syed Hussain, option B Hasan Abdullah, option C Syed Khali या सैफ अली खान। ये सैफ अली खान एक्टर नहीं है भाई। तो गाइस इसका राइट आंसर है option D it's Saif Ali Khan, जो लास्ट मुगल गवर्नर थे कांगड़ा के सतारह सौ चालीस में। इजी टू रिमाइंड है ये, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हमारे एक एक्टर भी हैं सैफ अली खान, तो आपको सही ढंग से रिमेंबर रह सकता है ये। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who drove out the Sikh from Sibba state during the second Sikh war? द्वितीय सिख युद्ध के दौरान सिब्बा राज्य से सिखों को किसने खदेड़ा था? Option A Gobind Singh, option B Vijay Singh या ऑप्शन सी राम सिंह या ऑप्शन डी देवी सिंह।
तो गाइस इसका राइट आंसर है option C it's Ram Singh. मेरा अगला क्वेश्चन है, Nagarkot was the seat of powerful and the prestigious of Nagarkot किसके शक्ति और प्रतिष्ठा की गद्दी थी? Option A Shunga dynasty, option B Pala dynasty या ऑप्शन सी कटोच डायनेस्टी या option D none of this. तो इसका राइट आंसर है कटोच राजवंश रिलेटेड था आपका नगरकोट से। मेरा अगला क्वेश्चन है, the first Lokayukta of Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? Option A justice R N Grover, option B justice P C Malhotra या option D C justice T B R Tata Chetri या option B justice R S Shakria. तो गाइस इसका राइट आंसर है फर्स्ट लोकायुक्त कौन थे हिमाचल प्रदेश के? Justice T R T B R Tata Chetri. मेरा अगला क्वेश्चन है, बढ़ते हैं, which of the following district of Himachal Pradesh is not associated with the fraternal polyandry. Himachal Pradesh में निम्न में से कौन सा जिला भ्राता बहुपति प्रथा से संबंधित नहीं है? Option A Kinnaur, option B Lahaul Spiti या ऑप्शन सी कांगड़ा या ऑप्शन डी चंबा। तो 123 का आंसर है हमारा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट, जो कि एसोसिएटेड नहीं है फ्रेटर्नल पॉलीएंड्री से। मेरा अगला क्वेश्चन है, the centre of Kangra school of painting was. चित्रकला की कांगड़ा शैली का केंद्र था। Option A Jwalamukhi, option B Sujanpur या ऑप्शन सी कांगड़ा या ऑप्शन डी बैजनाथ। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी इट्स सुजानपुर। मेरा अगला क्वेश्चन है, Trilokpuri temple house is the idol of. Trilokpuri मंदिर किसकी मूर्ति का भवन है? Option A Lord Shiva, option B Lord Ganesha या ऑप्शन सी त्रिपुर बाला सुंदरी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो गाइज इसका राइट आंसर है त्रिपुरी बाला सुंदरी। जो आपका त्रिलोकपुरी टेम्पल है वो किससे रिलेटेड है? आपका त्रिपुरी त्रिपुर बाला सुंदरी से रिलेटेड है। मेरा अगला, अच्छा आपके लिए एक और क्वेश्चन है, जो आपका त्रिलोकपुरी टेम्पल है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? अपने कमेंट बॉक्स में बताना है ये। मेरा अगला क्वेश्चन है, the most useful area for cultivation the citrus variety of fruit. फलों में नींबू वंश किस्म की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी क्षेत्र कौन सा है? Option A Shivalik hill, option B Kullu hill valley, option C alpine zone या ऑप्शन डी इनर हिमालय।
तो गाइज इसका राइट आंसर है आपका शिवालिक हिल्स में सबसे ज़्यादा सिट्रिक्स वैरायटी ऑफ फ्रूट्स की खेती होती है। मेरा अगला क्वेश्चन है, agro economic research centre is located in Himachal Pradesh. Agro economic research centre Himachal Pradesh में कहाँ स्थित है? Option A Bilaspur, option B Mandi, option C Shimla या ऑप्शन डी सिरमौर। तो गाइज इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इट्स शिमला। जो आपका एग्रो इकोनॉमिक रिसर्च सेंटर है वो कहाँ पे स्थित है? आपका शिमला में। मेरा अगला क्वेश्चन है, in which year Himachal board of school education was setup? Himachal Pradesh Himachal sorry किस वर्ष हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की स्थापना हुई थी? ऑप्शन ए 1975, ऑप्शन बी 1977 या ऑप्शन सी 1980 या ऑप्शन डी 1984। तो गाइज इसका राइट आंसर है 1975 में एचपी बोस या Himachal Pradesh board of school education की स्थापना हुई थी। मेरा अगला क्वेश्चन है, which of the following district of Himachal Pradesh has the highest percentage of urban population? सबसे ज़्यादा अर्बन पॉपुलेशन कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? Option A Kullu, option B Mandi, option C Solan या ऑप्शन डी शिमला। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी इट्स शिमला। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। During which year first assembly election were held? किस वर्ष हिमाचल प्रदेश में प्रथम विधानसभा चुनाव हुए थे? बार बार रिपीट हो रहा है गाइस ये क्वेश्चन आपका। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1951 में। मेरा अगला प्रश्न है, Nola folk dance is performed in the valley of. Nola लोक नृत्य किस घाटी में किया जाता है? Option A Chamba, option B Spiti, option C Kinnaur या ऑप्शन डी कुल्लू। तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए चंबा। मेरा अगला क्वेश्चन है, Bahadurpur fort is located in which district of Himachal Pradesh? Bahadurpur किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Option A Bilaspur, option B Hamirpur या ऑप्शन सी सोलन या ऑप्शन डी ऊना। तो गाइस इसका राइट आंसर है आपका बिलासपुर में स्थित है, ये बिलासपुर जिले में स्थित है आपका बहादुरपुर फोर्ट। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मेरा अगला क्वेश्चन है, as per the census 2011 sex ratio in Himachal Pradesh. Option A उन्नीस सौ सताई, sorry option A nine two seven, option B nine three seven, option C nine six seven या ऑप्शन डी नाइन सेवन टू।
सॉरी, तो गाइस इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 972। मेरा अगला क्वेश्चन है first member of Rajya Sabha from Himachal Pradesh. Himachal Pradesh से राज्यसभा का प्रथम सदस्य कौन थे? Chiranji Lal Verma, option B K L Mehta, या ऑप्शन सी आनंद चंदेल, या option D none of these. तो गाइज ये लास्ट क्वेश्चन है, जरा सोच के बताइए इसका आंसर क्या है आपका। तो गाइज इसका राइट आंसर है Chiranji Lal Verma was the first Rajya Sabha member from Himachal Pradesh. तो गाइज ये आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी चली गई है, बट होप सो 85 क्वेश्चन आपके लिए थे, तो लंबी तो जानी थी ये, कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। तो तब तक सॉरी अभी 4 क्वेश्चन और भी हैं, बट अभी मैंने इनके आंसर नहीं निकाले हुए हैं। ये आपके लिए होमवर्क है, इन 4 क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, ये आपके लिए होमवर्क है और आपने ये कमेंट बॉक्स में इनके आंसर देने हैं। आगे से मैं आपको 5 क्वेश्चन का होमवर्क भी दे दिया करूँगा। अगर फ्रेंड्स मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो काइंडली मेरे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स के साथ भी। और ये सारे क्वेश्चन पुराने हिमाचल प्रदेश सबॉर्डिनेट के पेपर्स में पूछे गए थे, तो आपके लिए सारे JOA(IT) के लिए नहीं बट सारे एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। बट फिलहाल तो हमारा मेन फोकस है JOA(IT) की तैयारी करवाना, तो तब तक के लिए ये आपके लिए कंटेंट है हिमाचल के इम्पोर्टेंट जीके क्वेश्चंस का। और ये 5 क्वेश्चन है आपके लिए होमवर्क, आपने इनका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तब तक के लिए best of luck for exams, और मेरी वीडियो को शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you for watching my videos. Take care.